VK News, राष्ट्र के नाम।
तस्वीरें देखकर चौंक मत जाइए, आंखें मलने की जरूरत नहीं है। सही देख रहे हैं आप, ये कांग्रेस की ही रैली है, अपने आप को सेक्युलर कहने वाले कांग्रेस की। दरअसल राहुल गांधी ने अपनी विचारधारा को बदल लिया है। बीजेपी की लाइन पकड़ते हुए राहुल भी हिंदू हिंदू जपने लगे हैं।
ये देश हिंदुओं का देश है और एक बार फिर हिंदुओं का राज लाना है।
जयपुर की रैली में उन्होंने तो यहां तक कह दिया कि अब देश में हिंदुओं का राज लाना है।
और एक बार फिर हिंदुओं का राज लाना है।
कभी देश के संसाधनों पर मुस्लिमों का पहला हक बताने वाली पार्टी का ऐसा यू टर्न किसी को पच नहीं रहा है, लेकिन सियासत है, कुछ भी हो सकता है। यही पार्टी है जो कभी चाय वाले को भी गरियाया करती थी, लेकिन आज कांग्रेस के मंच पर चाय वाले नजर आ रहे हैं। ये तस्वीरें उत्तराखंड के देहरादून रैली की है। गुरुवार को हुई रैली के दौरान मंच पर राहुल गांधी समेत तमाम कांग्रेस के नेता मौजूद थे। बड़े नेताओं से मंच खचाखच भरा हुआ था। मंच पर भाषण चल रहा था, तभी अचानक मंच पर सड़कों पर मसाला चाय बेचने वाले रंजीत बिस्वास की एंट्री हुई। सड़क पर चाय बेचने वाले को मंच पर देखकर हर कोई हैरान रह गया। मंच पर चाय वाले की एंट्री देखकर रैली का माहौल ही बदल गया। सबका ध्यान उनकी ओर चला गया। रंजीत बिस्वास ने सबको चाय पिलाई। इस दौरान उनसे राहुल गांधी ने अपनी मनपसंद लेमन टी की डिमांड की। कहते हैं राजनीति में प्रतीकों का बहुत महत्व होता है, इसलिए कांग्रेसी नेताओं ने किसी स्पेशल चाय वाले को नहीं बल्कि फुटपाथ पर चाय बेचने वाले को मंच पर भेजकर एक संदेश दिया कि वो अब गरीबों के साथ है। कांग्रेस अब महलों से निकलकर वाकई सड़कों पर आना चाहती है, लेकिन क्या जनता कांग्रेस के इस रूप को अपनाती है? ये चुनाव के नतीजे तय करेंगे। VK News के लिए देहरादून से विवेक तिवारी की रिपोर्ट।
ये है ड्रीम मीडिया नेटवर्क और आप देख रहे हैं देश का पहला 24/7 digital news channel VK news, राष्ट्र के नाम।